बंगाल के लिए TMC के 42 उमिदवारों के लिस जारी ब्रिगेट रैली के दोरान प्रत्याशियों का एलान डाइमंड हॉबर से लड़ेंगे अभिशेग बनरची बैरामपूर से पूर्फ क्रिकेटर यूसफ फठान को टिकेट कॉंग्रस के अधीर रंजन के खिलाफ मैदान मोतारा वशीर हाथ से अक्ट्रिस नुसरत की जगए नुरूल इसलाम को टिकेट कॉलकाता में टीमसी की ब्रिगेट रैली बड़ी संख्या में शामिल हुए कारिकरता सांसद अभिशेग बनरची ने लोगों का किया भिवादर हारान के हिस्दार से सांसद ब्रिजेश सिंग का बीजेपी से स्तीफा कॉंग्रस में शामिल हुए ब्रिजेश सिंग पूर्फ केंद्रिय मंत्री चौदरी बिरेंडर सिंग के बेटे हैं ब्रिजेश दली में कॉंग्रस शीफ खडगे की मौझूदगी में कॉंग्रस में शामिल हुए विजेश्टेंग, कॉंग्रस का पटका पहना कर्प किया गया स्वाधत राजस्तान कॉंग्रिस के 30 नेता बीजेपी में शामल, लालचन काटारिया कॉंग्रिस शोड़ कर बीजेपी में शामल यहलोत के करेबी, राजेंदर रियाद अवधी, BJP में शामिल पूर्वसांसत, खिलाडी, लाल बहरवा भी, BJP में शामिल रिचपाल मिर्धा, विजेपाल मिर्धा, BJP में शामिल आजमगर्ड में पी-ैम मोधी ने यूपी को दी सौगात कई जग़ों पर एरपोर्ट्स का वर्चुली की आउद घाटन कई और विकास सियो जनाओ की रखिया धारशिला आजमगर्ड रेली को प्याम मोधी ने क्या संभोधित कहा आजमगर्ड बना रहेगा विकास का गड़ आजमगर्ड का विकास मोधी की गैरंटी पियम मोधी बोले आपका प्यार विपक्ष की नीद उड़ा रहा आजमगर्ण ने सअभी तक परिवारवाद और जातिवाद की राजनीत देखी अब विकास की राजनीत देख रहा है पियम मोधी बोले देख रहा है कि मोधी अलग मिट्टी का बना है हमारी सरकार में विक्सित भारक की तरफ तेजी से बढ़ रहा है देश आजमगर में वोले सीम योगी दस साल पहले माफिया और अपराधों से होती थी आजमगर की पहचान आज बही पीम करोणों की दे रहे सौगात वारणनसी के बरेका गेस्ट हाउस में पीम मोधी की मीटिंग में बीजेपी के 120 वरकरों ने लिया हिस्सा सीम योगी भी मौझूद रहे प्रदानवंचरी नरेंद्र मोधी ने अपने संसदीव शेत्रवारण इसी के दोरे पर किया थाइस क्लो मीटर लंबा रोड शो काशी विश्वनात मंदिर में भी किये दर्शन काशी विश्वनात मंदिर से दर्शन कर बाहर निकले पीम मोधी ने त्रिशूल उठा कर शरधालूं को अपिया अभिन अंदन त्रिशूल के साथ पीम मोधी ने किया जीत का शंखना ट्रस्की तरफ से पीएम मोदी को दिया गया था तुरुशूर वारनसी के मुसलिम बोले जब जब मोदी उमीदवार होंगे तब तब होगी चीत वारणसी के मुस्लिमों ने की पीयम मोदी से अपील कहा जब तक चुनाब लड़े वारणसी से ही लड़े और हमेशा प्रधान मंत्री बने रहे पूजा की पोस्ट की लिखा श्री काशी विश्चुनात मंदिर में पूजा आर्चना की देश भर के अपने परिवार जनों के सुख्र की कामना की कनात के सिद्धापूर में बोले बीजेपी सांसद अनन थेगडे पी एम मोदी इसलिए मांग रहे 400 सीट जिससे सम्मिधान में किया जा सके बदलाव सांसद अनिन थेगड़े का अगक कॉंग्रेस पर आरूप कहा हिंदूओं के दमन के लिए संभिधान में किये कई बदलाव इन सब को ठीक करने के लिए बीजेपी को चाहिए 400 सीट बीजेपी सांसद अनिन थेगड़े की बयान पर राहूल गांदी का निशाना लिखा सांसद ने इडी ने सुभाश यादफ को किया रहेस्ट वेद बालू कारोबार केस में हुई गरफतारी लालू राबडी के करीड़े के लिए इन सुभाश यादफ के अलग लग आठ थिक कानों पर कीती चापे मारी इडी को दो करोड कैश के लावा अकूट संपत्ती राष्टपती ने एलेक्शन कमिशनर अरुन गोयल का स्थीफा किया मलजूर उन्स विस अरुन कोयल के स्थीफे के बाद अब की वलमुख्यू चुनावा आयो राजीव कुमार की बचेचिन के पर लिखा चुनाव आयोग या चुनाव चुक केसी वेरू कोपाल ने कहा लोकसभा चुनाव से ठीक चुनाव आयोग तरुन गोयल के स्थीफे पर जैराम रमेश ने उठाए सवाल कहा क्या उनके और चीश आचार सहिता लगने से पहले एलेक्शन कमिश्णर का स्तीफा गंभीर और चिंता चनाव किसानों का रेल रो को आंदोलन शुरूत दिल्ली अमृत सर रेल ट्राक पर बैठे किसान शंबू बॉडर के लिए उमीदवारों के नाम हों गेते पीम बोधी ग्रिमंत्री और पॉडर के लिए गुजरात के मांडवी में बच्चों समिले राहूल गांधी भारत जोड़ों ने आया लुगुजा सीट से विणु गुपाल को दिया है टेकेट शरत पवार ने पूने के लिए गुज़ात पूने अगर आपका पती मोधी मोधी करे तो उसे रात को खाना मत देना आम आदमी पार्टी ने दिली के सिविक सेंटर में आयोजित किया महला सम्मान समारों लोगसभचना वभिहान की शुरुवात की मध्यप्रदेश के सीह मोहन यादव ने गुरुग्राम में एक कालिक्रम को किया संबोधित कहा पाकिस्तान के बाट में दम नहीं के आप भारत की तरफ देखें बैटक में बोले मंत्री प्यूश गोईल पी-म मोधी के नित्रत्रों में देश में इंफ्रस्ट्रक्चर पर हुआ काम सभी शेत्रों में हो रहा बड़े काम यूवाओं के लिए बन रहे रोजगार के अफसर इंडिया EFTA के बीच ट्रेड और एकॉनमिक पार्टनर्शिप एग्रीमिंट साइन दिल्ली में पियूश कोयल की मौजूदगी में हुआ समझो था केंद्रे मंत्री अनुराक ठाकुर ने हिमाचर प्रदेश की कॉंग्रिस सरकार पर बोला हमला कहा कॉंग्रिस ने जनता को ठगने का काम किया जनता से किये एक भी वादे को नहीं किया पूरा सेम पुशकर सिंग धामी ने च्रेन से की यात्रा च्रेन की सौगात को लेकर पीम मोदी और रेल मंत्री को दिया धन्यवाद कहा पीम ने रेलवे को एक नया स्वरू पर सुरक्षा दी है CBI ने शेक शाजहां को बशीर हाट सब्डिविजनल कोट में किया पेश कोट में चार दिनों की दीर मान एक्ट्रिस संभावना सेट ने आपसे दिया स्तीफा सोचल मीडिया पर पोस्ट किया गुरुग्राम पुलिस ने यूट्यूबर एलवेश यादफ को भेजा नोटिस बारे माज को पुछ ताच के ले बुड़ाया दली के यूट्यूबर से मार पीट का आरू गुजरात के जुनागर में अवैद निर्मानों पर बुल्डोजर आक्शन कच बॉर्डर पर जाम कुई रिया काडवार कूरन गाओं में तीन मदर्सों को किया गया ध्वस्त सरकारी जमीनों पर कबजा कर बनी कई दुकानों और घरों को भी हटाया गया वैद कबजे से खाली करवाई गई 14 हेक्टियर जमीन दिल्ली के सीलंपूर में हत्यार बंध हमलावरों ने की फाइरिंग दो लड़कों को लगी गोली एक की हुई मौत दूसरे को अस्परताल में कराया गया भरती पुलिस अपराधियों की पहचान के लिए सीसी टीवी के लिए रही मदित पुलिस के मुताबिक रतक अरबास का है अपराधिक रिकॉर्ड पहले भी हुआ था अरबास पर हमला ब्यार में गया में डियाराई की कामिया भी कार से दो करोड पिचातर लाग का करीब चार किलो गोल्ड बरामत तीन लोगों को किया अरेस्ट पंजाब के मोहाली में पुलिस और बदमाशों के बीच एंकाउंटर पुलिस ने तीन बदमाशों को किया गिरफतार देरबसी महिला हत्या मामले में थे शामन चेकइंग के दौरान पुलिस के रोकने पर बाइग सवार बदमाशों ने की फाइरिंग, पुलिस की जवाबी कारेवाई में तीनों बदमाशों को लगी गोली बदमाशों को अस्पटाल में कराय गया भर्ती गुजरात के सूरत में फेक लूट के मामले का भंडा फोर्ड पुलिस ने मास्टर माइन सहित ती लोगों को किया गिरफ्तार आट करोड की लूट की बनाई थी फर्जी कहानी कमपनी का कैश ले जा रहा, कैशिर ही निकला मास्टर माइन, पुलिस के सामने फर्जी कहानी बना कर दर्ज कराई थी शुकाया पुलिस की जांच में कैशिर निकला था, लूट का सुत्रधाय यूपी के लखीम पूर्खीरी में ट्राक्टर से टकराई तेज रफ्तारकार हाथसे में तीन लोगों की होई मौत यूपी के अंबेटकर नगर में अनिय अंप्रित होकर डबल डेकर बस पल्टी हाथसे में एक शक्स की हुई मौत दो दर्जन से अधिक यात्री घाया माराश्टर के कोलापुर में पताखा फाक्टरी में लगी भी शनाग फायर ब्रिगेट की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद पाया काबू फाक्टरी में आग लगते ही होने लगे धमाके आसपास के लाके में धहशत का माहौल हाथसे में किसी को नुकसान नहीं Women's Premier League में आज दली Capitals और Royal Challenges में वैंगलोर के बीच होगी टकर दली में होगा मुकाबला शाम साड़े साथ बजे होगा शुरू Women's Premier League में मुझ्बाइ इंदियंस ने गुज्रा जॉइंस को साथ विकेट सहराया पॉइंस टेबल में टॉप पर पहुँछी मुंबई इंडियन्स की कप्तान हर्मन प्रीद कौर ने 48 बॉल पर ताबर तोड़ पिचान में रन बनाए प्लेयर ऑफ तो मैच बनी इंग्लाइन को सीरीज हराकर WTC के टॉप पर पहुंचा भारत अब New Zealand और Australia मैच में कोल भी जीते भारत टॉप पर रहेगा बरकराद पहला टेस्ट हारने के बाद वापसी करना शांदार था चार एक से सीरीज जीतने के बाद बोले कोच राहूल द्रवल श्रेश अईयर और शांट किशन पर बोले द्रवेड में और रोहे तनुबन तैय नहीं करते अब एक अंते मेका दश चुनते हैं कप्तान रोहे चर्मा का बड़ा बयान कहा जिस दिन लगेगा अच्छी क्रिकेट नहीं खेल पा रहा हूं सीधे सन्यास ले लूँगा BCCI ने दिया टेस्स खिलाडियों को तौफा, BCCI सचिप जैशा ने 75 प्रतीशत मैच खिलने वाले खिलाडियों को एक मैच में 45 लाख मिलेंगे इंसेंटिफ स्कीम खिलाडियों को फाइनेंचल हेल्प करेगी सुर्यकुमार यादव ने अपनी फिटनेस को लेकर सोशल मीडिया पर क्या पोस्ट कहा मेरा टखने का नहीं बल्कि स्पोर्ट्स हानिया का हुआ ओपरेशन मेरी सेहत में तेजी से सुधार हो रहा है गाजा में इस्राइली हमले में अब तक 30,900 से जादा फलिस्तिनी मारे गए हैं एक दिन नुस्रित शरना थ्री शिवट की इस्राइली सेना ने बनाया निशाना हवाईदा ने हमास के कई ठीकानों को किया नश्ट हमास आतंकियों ने खान यूने बुरी तरीक से शती ग्रस्थ हमले के वक्त इमायरत में मौझूद थे करीब 400 लोग गाजा में मज़िदों के लोगों के परिजनों और शिदारों ने तेल अबीव में निकाली रैली बंदखों की रिहाई की मांग थी गाजा में अमारिका ने खाने के पाकेट गिराए भूग से बेहाल फिलिस्तिनी लोग फूड पार्सल लेने के लिए भग तेली में समुद्र में फसे 261 लोगों को बचा आ गया रैस्क्यू के बाद जोहाज बंदरगा मतीब बाखी लोगों को जेनुआ बंदरगा पर उतारा गया यूक्रेन के खैरसों पारी बारिश तड़कों पर जमा हुआ पानी अबुधावी में गिरे ओले मैक्सिको के बाद जोहाज बंदरगा राजस्तान में पेट्रोलियम डीलर्स की दो दिन की हर्ताल पेट्रोल डीजल पर लगाए बाद गौकशी और गौत तसकरी रोकने के लिए दिलाई शपद गौकशी तसकरी भी पार्किस्तान से कॉल कर शेहनाज और उनके पता को दी धंकी अधिया में रन फॉर राम इंटर्ण आई दौर ख्रीडा भारती ने किया मैराथौन का आयोजन गुजरात के वरोदरा में महिलाओं के लिए साडी रन मॉंस ओफ वरोदरा ने किया आयोजन दौर से पहले महिलाओं ने किया डांस बैंगलूरू में पुलिस रन प्रोग्राम का आयोजन बड़ी संख्या में लोगों ने लिया हिस्सा सीम से धरमया ने दिखाई हरी छंडी ओडिशा के पूरी में सैंड आर्टिस दर्शन पतनायक ने बनाई सैंड आर्ट वोटर्स को जागरूप करने के लिए बनाई का लाकृती तमिलनाडू के रामिश्वरम में अगनी तीर्श्रम सागर पर जुटेश्ट धालू पूर्वजो के मोक्ष के लिए पित्रुकर्म पूजा की चेक रिपब्लिक की क्रुस्टीनिया के सरसजा मिस्वरल दोजाचोबिस का ताज 117 देशों के प्रतियोगियों को मात देकर खिताब जीता भारत की सिनी शेटी टॉप चार में भी नहीं बना सकी चगए मिस्वरल की जूरी में शामिल इंडिया टीवी के चैमन और एडिटर इंशीफ रजट शर्मा ने कहा सिनी शेटी के टॉप फोर में नहीं आने से निराशा लेकिन चेक रिपब्लिक की जो प्रतियोगी मिस्वरल बनी वो डिजर्फ करती थी मुंबाई में मिस्वरल फिनाले में नीता अमबानी को भी मिला आवर्ड ब्यूटी विद अ परपर्स हुमानिटेरियन आवर्ड से सम्मानत किया गया